हेलो मेरे भाई बहन, क्या हाल चाल है? जाहिर सी बात है अच्छा तो नहीं होगा। स्टूडेंट दो महीना से लगातार दिन रात एक किए हुए थे, तैयारी कर रहे थे। एग्जाम देने जाते हैं तो पता चलता है एग्जाम भी अच्छा गया। जब बाहर निकलते हैं तो पता चलता है कि पढ़ लिख गए, मेहनत किए, सत्तर पचहत्तर नहीं बन पाया। आज जो कोई दिन पढ़ाई नहीं कर रहा था वो बानवे बना के आ रहा है ना। और एग्जाम निकलने के बाद पता चलता है कि आंसर की वायरल हो रहा है। हमारे पास जो है कुछ स्टूडेंट भेजे हैं कि इस तरह का सारा क्वेश्चन पूछा गया था, ये पहले ही वायरल हो गया था। इसके अलावा क्या है, और ये आपका सेकंड सेटिंग का है, जबकि फर्स्ट सेटिंग के बारे में बोला जा रहा है कि क्वेश्चन आउट हुआ है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि फर्स्ट सेटिंग में आउट हुआ है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि दोनों सेटिंग में आउट हुआ है। देखिए यहाँ पर क्या है, कई बार क्या है कि सरकार बोल देती है कि क्वेश्चन आउट नहीं होता है, सब खाली क्या है हल्ला होता है। और हम लोग भी जब स्टूडेंट को पढ़ाते हैं तो बार बार यही बोलने का प्रयास करते हैं, उनको मोटिवेट करने का प्रयास करते हैं कि नहीं बाबू अपने पढ़े वाला के रिजल्ट होता है। लेकिन अब देखिए आप लोग को हम मैसेज दिखाते हैं, अब हम क्या बच्चा को जवाब दें। देखिए मैसेज से भरा हुआ है, bihar police का क्वेश्चन आउट हुआ है, कुछ बोलिए इसका, है ना। मतलब देखिए खाली उसी के बारे में आपको दिया गया है, क्वेश्चन आउट हुआ है, कुछ बोलिए। अब देखिए हम कहने का मतलब है, थोड़ा सा बाबू, हाँ इस तरह से देखिए कि आपको बहुत सारा देख सकते हैं, मतलब वही है बिहार बिना सेटिंग के नहीं होता। मतलब देखिए कहने का मतलब क्या है ना, कितना सारा है ना। अब देखिए जो बच्चा पढ़ने वाला होगा उसको भी पढ़ने का हिम्मत टूट जाएगा। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन बहुत टफ पूछ रहा है, बहुत कटअप जा रहा है, उससे बच्चा को समस्या कुछ नहीं होता है। समस्या होता है कि वो एग्जाम देने जा रहा है, पता चल रहा है कितना मेहनत किए, पचहत्तर को बना, आज जो नहीं पढ़ा है कोई दिन वैसी बना के चला ढेर मनी आ गया। वैसी अवस्था में क्या कोई बच्चा को पढ़ने का मन कर सकता है? जाहिर सी बात है कोई भी बच्चा को पढ़ने का मन नहीं करेगा। गार्जियन लोग क्या बोलते हैं, कितना दिन से क्या कर रहा है, फलानवा का नौकरी हो गया, चिलनवा का नौकरी हो गया, है ना। बच्चा के ऊपर बहुत प्रेशर पड़ रहा है, बच्चा का कॉन्फिडेंस एकदम सीधे नीचे गिर के आ जा रहा है, उसको लगता है कि हम कुछ है ही नहीं है, है ना। और साथ ही क्या होता है, देख रहा है कि हम हमारे अंदर इतने, इतने, इतना उगता है, हमारा कुछ नहीं हो रहा है, जगह कुछ नहीं बुझाता है, वो जाके वर्दी पहन के नौकरी कर रहा है। और यह सिर्फ इस बार की बात नहीं है, बल्कि हर बार ऐसा ही हो रहा है। हम भी इतना दिन से पढ़ा रहे हैं, हम भी देखते हैं कि कौन बच्चा का रिजल्ट हो सकता है, कौन बच्चा का नहीं हो सकता है, पता चलता है ना। तो ये आपको हर बार हो रहा है, बार बार सरकार की तरफ से यही जवाब आता है कि नहीं इस तरह कुछ नहीं होता है, ये सब हल्ला है। तो देखिए एक कंसेप्ट क्या है कि न्याय होना ही नहीं चाहिए, बल्कि ये दिखना भी चाहिए कि न्याय हो रहा है। अगर बच्चा यहाँ एग्जाम हो रहा है तो एग्जाम साफ सुथरा होना ही नहीं चाहिए, बल्कि बच्चा के अंदर ये विश्वास भी होना चाहिए कि हाँ एग्जाम साफ सुथरा हो रहा है, उसको ऐसा भी लगना चाहिए। अब जो बच्चा तैयारी भी करना चाहता है, अब जानता है क्वेश्चन आउट होता है, तो पढ़ने का उसको मन नहीं करता है, जी जान से लगबे नहीं करता है। जब अगर घूसे पर नौकरी होता है तो यहाँ पर बच्चा को सीधे सीधे बोल दिया जाए कि अठारह हजार सीट निकलेगा या बीस हजार सीट निकलेगा, आप दस दस लाख रुपया लेगा, चाहे तो खेत बेच के घूस पर दे देगा, और चाहे तो चल जाएगा सूरत, दिल्ली, पंजाब माने, और आएगा वहां से पैसा कमा के फिर घूस पर नौकरी लेगा, फिर एग्जाम वगैरह कंडक्ट करने में कोई फायदा ही नहीं है, है ना। हम लोग देखिए टीचर हैं, बच्चा को बार बार मोटिवेट करने का प्रयास करते हैं कि नहीं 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 अपने पढ़े वाला का रिजल्ट होता है। देखिए अगर हमारा कई बार क्या होता है।
कि बोलता है कि अपने से पढ़े वाला सिलेक्शन नहीं होता, होता है। हम भी 2012 में bihar police exam निकाले थे और भी बहुत सारा एग्जाम निकाले हैं। 2012 में मेरा सिलेक्शन हुआ था। उस समय क्या था, सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, है ना, सेटिंग टेटिंग होता भी था तो कम स्तर पर होता था। एग्जाम क्वेश्चन वगैरह आउट हुआ तो अगले बगल रह गया। लेकिन आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, एक जगह आउट हुआ पूरा फैल जाता है ना। कई जगह कई लोगों का नाम क्या है कि एक ही जगह सेंटर पर आउट हुआ है, तो एक जगह सेंटर पर तो पता चला नहीं कि आउट हुआ है, लेकिन पूरा तो बिहार में फैल गया होगा। अब यहाँ पर बात आता है कि करना क्या चाहिए। सिर्फ हम यहाँ सरकार की आलोचना करना नहीं चाहते हैं और नहीं बोल सकते हैं कि हमारा कोई उद्देश्य है किसी सरकार का पक्ष या विपक्ष लेना। हम लोग टीचर हैं, हम चाहते हैं कि स्टूडेंट को इससे क्या हो, आपका बोल सकते हैं बेनिफिट हो, स्टूडेंट के लिए बोल सकते हैं न्याय होना चाहिए। देखिए इसके लिए करना क्या चाहिए, देखिए स्टूडेंट को क्या करना चाहिए, टीचर को क्या करना चाहिए, उसके ऊपर भी बात करेंगे, समाधान क्या होगा। पहले हम बात करेंगे कि दो तरह का इसका समाधान होगा, एक क्या अभी क्या होना चाहिए और बाद में क्या होना चाहिए। पहले तो क्या है, एग्जाम जो है वो लिया गया है, जब बच्चा कोई लग ही नहीं रहा है कि एग्जाम सही से हुआ है, तब क्या है कि उसके एग्जाम को कैंसिल करना चाहिए। सरकार की नैतिक जिम्मेदारी बनता है कि एग्जाम को कैंसिल करना चाहिए। देखिए अगर सरकार के ऊपर दबाव नहीं पड़ता या सरकार नहीं करती है, देखिए न्यायालय में हमारा सरकार जो होता है, सरकार में तीन अंग होता है, विधायिका होता है, कार्यपालिका होता है, न्यायपालिका होता है। विधायिका का काम होता है विधि बनाना, कार्यपालिका का लागू करना, और न्यायपालिका क्या होता है उसको सही तरीके से देखना, दंड वगैरह देना। अब देखिए क्या है कि मान लेते हैं कि अगर विधायिका कार्यपालिका सही से काम नहीं कर रहा है तो यहाँ न्यायालय को सक्रिय होकर के स्टूडेंट के पक्ष में कुछ निर्णय देना चाहिए, है ना। अब उसके बाद क्या है कि जो टेम्पोररी सोल्यूशन हो गया, सरकार को सबसे पहले क्या है इसको कैंसिल करने का प्रयास करना चाहिए। परमानेंट सॉल्यूशन क्या होता है, पहले क्या है कि जो भी इसका इसमें भागी हैं या भागीदार पार्टिसिपेट कर रहे हैं सब करवाने में, उनको ऐसा कठोर दंड मिलना चाहिए कि एक एग्जाम्पल सेट हो गया, अगर हम करेंगे तो हमारे साथ ऐसा ही किया जा सकता है, है ना। अब एक और चीज क्या है, देखिए इतना बड़ा पैमाने पर सेटिंग वगैरह हो रहा है, और ऐसा नहीं कि इस बार हो रहा है, बहुत समय से हो रहा है। अब इसमें अब, अब सरकार ही बोल सकती है कि आपके पास क्या सबूत है। सबूत तो ऐसे, सबूत देखिए देना क्या है, आपका सरकार का खुद काम है, सरकार का जांच एजेंसी है, उसको सबूत पता करना चाहिए। लेकिन साफ साफ होते हुए दिखाई दे रहा है कि जिसको कुछ नहीं आता है वो नौकरी कर रहा है, और जिसको बहुत आता है बेचारा ऐसे चल रहा है, जने तने घूमल चल रहा है। अब ये सब बच्चा जो जा रहा है सेटिंग करवा करके, और सबसे आशा कीजिए कि जा करके वहाँ आपको बहुत सेवा करेगा, तो ये समझ सकते हैं कि मजाक चल रहा है। जो बच्चा दस लाख बीस लाख रुपया देकर जा रहा है वो तो पहले तो सुनने का चक्कर में रहेगा। और इतना सारा बच्चा bihar police ज्वाइन करने जा रहा है ना, अगर रियल में अगर जांच करवाया जाए तो रियल में बहुत सारा बच्चा ऐसा निकल सकता है जो सेटिंग पर गया है। ऐसा नहीं कि अपने से नहीं हो रहा है, लेकिन अपने से किसको बहुत हाई लेवल का, जिस तरह का bihar police में क्वेश्चन पूछता है, दरोगा से भी टफ होता है। हम बता रहे हैं कि बहुत बच्चा का दरोगा में रिजल्ट हो सकता है, लेकिन bihar police में ना होगा, जिस तरह क्वेश्चन रहता है ना। और उसके बाद भी क्या होता है, कटअप इतना जाता है, जाहिर सी बात।
तो परमानेंट सोल्यूशन क्या होता है, एक तो उसको कठोर दंड मिलना चाहिए, और प्लस क्या है कि यहाँ जो एग्जाम जो होना चाहिए, क्वेश्चन जो बनता है, बनने से सेंटर तक पहुंचने का प्रक्रिया है, ये बिल्कुल एकदम बोलना चाहिए कि सुरक्षा पूर्वक जाना चाहिए, इसमें कोई भी लीक का सोना नहीं। अगर लीक होता है तो वहां पर जिम्मेदारी उसको मिलना चाहिए, जो ये आपको क्वेश्चन को बना रहा है, क्वेश्चन को भेज रहा है, सबको जिम्मेदार ठहरा जाना चाहिए। देखिए जब किसी को जिम्मेदारी दे दिया जाता है ना तो सही से काम करता है। अब मान लेते हैं कि जहानाबाद के डीएम है, है ना, और जहानाबाद कुछ हो जाएगा तो बोलेगा हम हम तो ऑफिस से लिवा, फिर उसको जिम्मेदारी लेना पड़ेगा ना। तो यहाँ भी क्या है कि उसको जिम्मेदारी लेना पड़ेगा। अगला क्या है, स्टूडेंट को जब वहाँ सेंटर में इंटर करवाया जाता है, दो घंटा पहले इंटर करवा लिया, जैसे बीपीएससी अब हाल फिलहाल में करना शुरू कर दिया है, और उसके बाद दो घंटा के अंदर पहले अगर नहीं आप इंटर करते हैं तो आपको इंटर करने दिया जाना चाहिए ना। देखिए क्वेश्चन जो आउट होता है ना, एग्जाम के लास्ट में आउट होता है। जैसे बहुत सारा बच्चा बताते हैं कि हम पहुंच गए और तब क्वेश्चन वहाँ निकल गया, मतलब एक घंटा पहले अगर नहीं जाते तो हम क्वेश्चन आप पढ़ के जाते ना। तो मतलब कि स्टूडेंट को पहले ही वहाँ इंटर करवा लेना चाहिए और उसके बाद जो है एग्जाम जब एक शुरू हो जाए उसके बाद किसी को एंट्री करने का मौका नहीं मिलना चाहिए। अगला क्या है, ओएमआर सीट जो है एक कार्बन कॉपी भी। एक और बिहार में समस्या क्या है कि न आंसर की जारी होता है, ना मार्क्स पता चलता है, बस ऊपर ऊपर हो रहा है, अंदर अंदर सब चल रहा है। तो यहाँ क्या है कि शुरू में ही अगर ओएमआर सरकार अगर बोलती है कि नहीं घूस वगैरह चलता है, चाहे करप्शन नहीं हो रहा, तो देने में उसको क्या जाता है, ओएमआर सीट दे दे, ओएमआर सीट का कार्बन कॉपी, कार्बन कॉपी बच्चा को मिल जाए, है ना। आओ साथ ही क्या है कि जब क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर होता है, क्वेश्चन पेपर भी दे दे, क्वेश्चन पेपर भी दे दिया जाए बच्चा को, घर पर जाके मिला सके ना। और जब क्या है कि एग्जाम देकर क्या है तुरंत आंसर की जारी कर दीजिए एक सप्ताह के अंदर में। अरे आजकल तो सब ऑनलाइन रहता है, तुरंत जारी किया जा सकता है। और उसके बाद क्या है कि मार्क्स उसको दिखाया जाए ताकि उसको ना हो तो कम से कम ही लगे कि नहीं हमारे अंदर कमी क्या है। ये तो एग्जाम होता कुछ पता नहीं चलता है, हो गल ना हो बस दो ही चीज हुआ या ना हुआ, बाकी कुछ तो पता ही नहीं चलता है कमी क्या रह गया। हाँ, साफ सुथरा एग्जाम होना ही नहीं चाहिए, बल्कि दिखते रहना भी चाहिए कि एग्जाम रियल में साफ सुथरा हो रहा है। एक कंसेप्ट क्या है कि न्याय होना ही नहीं चाहिए, बल्कि दिखना भी चाहिए कि न्याय हो रहा है। मतलब एग्जाम साफ सुथरा होना ही नहीं चाहिए, बल्कि स्टूडेंट के अंदर विश्वास पैदा करवाया जाए कि हाँ एग्जाम साफ सुथरा हो रहा है। देखिए हम लोग एक टीचर के रूप में, एक स्टूडेंट के रूप में क्या कर सकते हैं कि टीचर का एक नैतिक दायित्व क्या बनता है कि सारे टीचर मिल करके इसका समाधान करने का, इसके इसके विरोध में आवाज उठाएं। देखिए एक चीज हम बहुत अच्छा देखते हैं, सेंट्रल एसएससी में जब कुछ समस्या आता है तो वहाँ जितने टीचर पढ़ाने वाले होते हैं सब मिल जाते हैं और मिल करके आवाज उठाते हैं ना। देखिए हमको बेसिकली क्या है, हम लोग क्या क्या चाहिए कि जितना स्टूडेंट है या टीचर है, है ना, इसका समाधान करने के लिए आवाज उठाएं। टीचर का काम सिर्फ यही नहीं होता है कि खाली पढ़ाई, कोर्स आ गया, फॉर्म आ गया तो कोर्स पर कोर्स टीचर निकालना निकालना शुरू करता है, हमारे कोर्स ले लो, हमारे कोर्स ले लो, है ना। और उसके बाद जब बच्चा के साथ समस्या आता है तो वहां पर बच्चा के साथ कोई खड़ा होने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि सबको अपना बिजनेस दिखाई देता है, सरकार हमारा ऊपर कोई कार्रवाई करेगा।
ठीक है ना। अब एक चीज जान लीजिए कि स्टूडेंट है तभी आप हैं, स्टूडेंट नहीं है तो कोई अस्तित्व नहीं है। जितना भगवान बन के चल रहे हैं ना, कोई अस्तित्व नहीं है। तो जितने बड़े बड़े टीचर हैं उनको चाहिए किसके लिए आवाज़ उठाए, है ना। देखिए हम बोलेंगे क्या कि सोशल मीडिया आज के समय में बोल सकते हैं इफेक्टिव हो सकता है। फिजिकल प्रदर्शन का हम सजेशन नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है, एक तो क्या है कि पढ़ाई लेकिन का बाधित हो जाता है, है ना। और दूसरी बात क्या है कि वहाँ जाइए शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने जा रहे हैं, वहाँ हो जाता है हिंसा। और नहीं आप लोग हिंसा नहीं भी कीजिएगा तो बोल सकते हैं हिंसा करवा दिया जाता है ताकि हिंसक गतिविधि हो जाएगा तो सरकार को बहाना मिल जाएगा। तो इसका हम सजेशन नहीं देंगे। सोशल मीडिया का सहारा लेना चाहिए। इस तरह का हैशटैग अगर चाहे तो कोई एक दिन चलाया जा सकता है, है ना, ताकि सरकार पर दबाव पड़े। हैशटैग आपका cancel Bihar police exam, justice for Bihar police students, है ना। नीतीश कुमार को टैग कर सकते हैं, तेजस्वी यादव को टैग कर सकते हैं। तो देखिए अल्टीमेटली तो बोल सकते हैं कि सरकार ये लोग चला रहे हैं, तो ये लोग के पास हमारा आवाज़ पहुंचना चाहिए, है ना। और आवाज़ पहुंचता तो सरकार को इसके ऊपर कार्रवाई करना चाहिए। नहीं तो क्या होता है, घर में देखते हैं शादी ब्याह होता है, कन्या जाती है, उसका शोषण हो रहा है, हो रहा, हो रहा है, एक महीना, दो महीना, चार महीना, पाँच महीना, साल भर, दो साल नहीं बोलती है, और जब फटती है ना तो पूरा घर फट देती है। तो इसीलिए स्टूडेंट का गुस्सा भर रहा है, भर रहा है ना, और कभी गुस्सा फूट गया तो ये समझिए कि सरकार के लिए बहुत चुनौती हो जाएगा, है ना। हालांकि देखिए स्टूडेंट को हिंसा का सहारा नहीं लेना चाहिए, हम लोग को यही प्रयास करना चाहिए कि शांतिपूर्ण समाधान निकल जाना चाहिए। लेकिन अगर ना निकलेगा तो लास्ट में बच्चा को पास क्या उपाय है, क्योंकि देखिए मरता क्या नहीं करता। और देखिए अगर अन्याय हो रहा है तो अन्याय के विरुद्ध में आवाज़ उठाना हम लोग का कर्तव्य है। इसके विरुद्ध में सबको मिल करके आवाज़ उठाना चाहिए। और स्टूडेंट को देखिए जिस तरह का मैसेज आता है ना, कुछ ऐसा मैसेज आता है, कोई आत्महत्या करने वाला मैसेज भी करते हैं। बोलिए इस तरह का मैसेज आता है, आप बच्चा को हम कितना समझाएं कि नहीं बाबू पढ़े वाला का रिजल्ट हो रहा है, साफ साफ देख रहा है कि हमारे चचेरा भाई नहीं पढ़ा था उसको नौकरी हो गया, और हम इतना दिन से क्या कर रगड़ रहे हैं, अब फिर भी नहीं हो रहा, उसको हम क्या समाधान दें बताइए। बड़ा दुखद लगता है कई बार। तो क्या होता है इस तरह का मैसेज पढ़ते हैं तो कई बार क्या होता है आंख से आंसू भी आ जाता है। तो ये थोड़ा दिक्कत वाली बात है, इसके ऊपर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। तो इस तरह सा हैशटैग आप लोग चलाइए, है ना। सब टीचर को मिलकर कोई डेट निर्धारित कर लेना चाहिए, है ना। खास करके बताते हैं जिनके पास क्या है ऑडियंस ज़्यादा है, नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा है, उनकी बात सरकार सुन सकती है। हम लोग तो बोलेंगे तो हम लोग को तो सुनना नहीं करेगा, हो सकता है बोले कि तो इसी तनी मनी है ये सब कोई सुनेगा। लेकिन जिनके पास ज़्यादा बोल सकते हैं कि आवाज़ है, उनको इसके विरुद्ध में आवाज़ उठाना चाहिए, है ना। अब बाकी देखिए हम अपने स्तर से जितना हो सकता है उतना करेंगे, जितना जहाँ भी बोलिएगा, जहाँ भी स्टूडेंट आप लोग के साथ हम खड़ा हैं। बाकी आप लोग और भी जो टीचर हैं उनको बोलिए किस तरह से कुछ हैशटैग चलाने के लिए, है ना। बड़े टीचर अगर पहल करेंगे ना, जिनका नाम है अभी, तो वो बोल सकते हैं कि इसके ऊपर जल्दी ही सर, सरकार जो है संज्ञान ले सकती है, ठीक है। अब इसके बाद अब क्या बोले, मतलब बोल सकते हैं कि आत्मा दुखित हो जाता है। अब स्टूडेंट मेहनत करता है ना, टीचर भी उतना ही मेहनत करता है। ऐसा नहीं कि टीचर नहीं, जहाँ से फॉर्म आया है, जहाँ से ना टीचर सोया है ना स्टूडेंट सोया है, तो मतलब कि दोनों इतना मेहनत करते हैं फिर भी नहीं होता, तो बड़ा थोड़ा दुख की बात होता है। बाकी इसको कीजिए, देखते हैं फिर क्या होता है। प्रयास तो हम लोग करते हैं कि इसका किस तरह से एग्जाम को फेयर करवाने का प्रयास किया जाए। ठीक है दोस्त, धन्यवाद।